देश की दिग्गज कार निर्माता कंपनी Mahindra और Mahindra भारत में अभी फोर व्हीलर सेगमेंट में ई वेरिटो और ई दो ओ प्लस की बिक्री करती है। भारत का यही ऐसा पहला ब्रांड है जिसने सबसे पहले बाजार में इलेक्ट्रिक कारों को बेचना शुरू किया है। अब कंपनी भविष्य की ओर बढ़ते हुए नई इलेक्ट्रिक SUV लॉन्च करने की योजना बना रही है। फरवरी में ऑटो एक्सपो के दौरान भी Mahindra ने अपनी नई कर्व एक सौ इलेक्ट्रिक को पेश किया था। Mahindra ने ऑटो एक्सपो के दौरान ही ये इशारा किया कि वे स्कॉर्पियो और ज़ेड पाँच सौ का इलेक्ट्रिक वर्जन भी ला सकती है। Mahindra अपनी इन इलेक्ट्रिक SUV को पिनिनफेरिना के साथ मिलकर बनाएगा। पिनिनफेरिना इटली की Mahindra के स्वामित्व वाली एक डिजाइन कंपनी है। ऐसा माना जा रहा है Mahindra अपनी नई SUV को बनाने के लिए मैस्मा Mahindra electric scalable modular architecture platform का इस्तेमाल कर रही है, जिसे फोर्ड के साथ मिलकर डेवलप किया गया है। इस प्लेटफॉर्म पर बेस्ड नई SUV एक बार चार्ज करने पर 250 किलोमीटर का सफर तय करेगी और इसकी टॉप स्पीड 150 किलोमीटर होगी। Mahindra की नई SUV का मुकाबला Hyundai Kona से होगा। हुंडई मोटर इंडिया भारत में अपनी पहली इलेक्ट्रिक कार कोना को लाने की तैयारी में है। हुंडई ने जिनेवा मोटर शो 2018 में नई इलेक्ट्रिक SUV कोना से पर्दा हटा दिया है, जबकि ऑटो एक्सपो 2018 में कोना का कॉन्सेप्ट मॉडल पेश किया था। मीडिया रिपोर्ट्स और ऑटो एक्सपर्ट की माने तो भारत में नई कोना अगले साल तक आ जाएगी। नई कोना एक फुली इलेक्ट्रिक सब होगी। इसमें उनतालीस दशमलव पाँच किलोवाट लिथियम आयन बैटरी होगी। फुल चार्ज पर इसकी रेंज 300 किलोमीटर की होगी। ये मोटर कोना को एक सौ चौंतीस बीएचपी की पावर और तीन सौ पचानवे एनएम का टॉर्क देगी, जबकि शून्य से 100 किलोमीटर की रफ्तार पकड़ने के लिए इसे महज नौ दशमलव दो सेकंड्स का समय लगेगा। वहीं इसकी टॉप स्पीड 155 के एम पी एच होगी। बैटरी को फुल चार्ज होने में छह घंटे लगेंगे। अस्सी फीसद चार्जिंग फास्ट चार्जर के जरिए महज एक घंटे में ही हो जाएगी।